बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आज है तारीख चार नवंबर 2022, दिन है जुमा। आप सबको जुमा मुबारक। आप देख रहे हैं YouTube channel news connection Saudi Arabia. मैं हूं रहमत अली, लेकर हाजिर हूं आज का नया अपडेट आपके लिए।
तो अगर आप किसी देश को विज़िट करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं और वह देश आपको ऑफ़र करे कि अगर आप मेरे देश को विज़िट करना चाहते हैं तो बिना किसी कंडीशन के आप मेरे देश में एंट्री कर सकते हैं, मेरे देश में घूम सकते हैं। जब आप मेरे देश में एंट्री करेंगे तो हम आपको welcome के तौर पर वीज़ा जारी करेंगे, यानी आपको वह देश Visa On Arrival देगा। जी हाँ दोस्तों, हम आपको ऐसा देश के नाम बताने जा रहे हैं जो अपने देश में आने वाले टूरिस्ट को, विजिटर को Visa on Arrival देने की घोषणा की है।
Do you know which are the Gulf countries? What is GCC?
इस देश ने घोषणा किया है GCC देशों के किसी भी प्रोफेशन के लोग मेरे देश को विजिट कर सकते हैं, इस देश में घूम सकते हैं।
Which countries are belong to the Middle East? Are you confused?
अगर आप इस देश को विजिट करना चाहते हैं तो बिना किसी कंडीशन के आप इस देश में जा सकते हैं। अगर आप ओमान को विज़िट करना चाहते हैं और जीसीसी देशों के रेसिडेंस है तो आपको यह Visa On Arrival जारी की करेगा। अब हम आपको यह बताएंगे कि अगर आप जीसीसी देशों को विज़िट करना चाहते हैं, चाहे वह ओमान हो या और भी कोई जीसीसी देश, उसमें डॉक्यूमेंट का क्या रिक्वायरमेंट होगा। सबसे पहले हम आपको जीसीसी देशों का नाम नाम को गिनती करा दें। Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Kuwait, Qatar, Oman, यह छह कंट्री जीसीसी देशों के लिस्ट में आता है। अगर आप इन देशों को विजिट करना चाहते हैं, अगर आप इन देशों में किसी भी देश के प्रवासी वर्कर है, आप यहाँ काम करते हैं, तो आप यहाँ किसी भी देश में अगर आपके पास वैलिड रेसिडेंस प्रूफ और वर्क परमिट है तो आप इन देशों को विजिट कर सकते हैं, चाहे आपका प्रोफेशन कोई भी हो, इससे कोई मतलब नहीं। सिर्फ आपके पास वैलिड वर्क परमिट होना चाहिए और वैलिड रेसिडेंस प्रूफ होना चाहिए। इन देशों में कोई भी देश आपको Visa On Arrival दे देगा। आप इन देशों में किसी भी बॉर्डर से एंट्री कर सकते हैं, चाहे वह वायु मार्ग हो, चाहे वह बाई रोड हो, किसी भी तरह से एंट्री करेंगे आपको Visa On Arrival इन देशों को मिल जाएगा। लेकिन ख़ास तौर पर ओमान ने Visa On Arrival देने की घोषणा किया है और ओमान देश के एयरपोर्ट अथॉरिटी ने इस बात को भी क्लियर किया है, कंफर्मेशन दिया है कि आप अगर आप जीसीसी देशों के किसी भी देश के रेसिडेंस है तो आपको इन छह देशों में अगर आपके पास वैलिड डॉक्यूमेंट है तो आप आपको कोई भी देश आपको Visa On Arrival जारी कर देगा। तो अगर आप saudi arabia उम्रा करने की तमन्ना रखते हैं तो आप Visa On Arrival पे आकर उम्रा भी कर सकते हैं। इस नए जीसीसी देशों का Visa On Arrival system का मकसद है कि ओमान सहित सभी जीसीसी देशों में पर्यटन का बढ़ावा मिले और एक दूसरे जीसीसी देशों के प्रवासी वर्कर स्वतंत्र रूप से यहाँ आकर छुट्टियों के समय में घूम सके, अपने फैमिली को घुमा सके। लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दें कि सभी देशों का अपना अलग-अलग Visa On Arrival fees तय किया गया है। तो आप जिस भी कंट्री में जाते हैं और जो भी उसका Visa On Arrival fees है आपको देना पड़ेगा, यह एक कंडीशन है। अगर आप जीसीसी देशों का Visa On Arrival लेते हैं तो आप तीन महीने तक उस देश में रुक सकते हैं, स्वतंत्र रूप से वहां घूम सकते हैं। जीसीसी देशों ने मिलकर एक साथ यह कदम इसलिए उठाया है ताकि लोग छुट्टियों के समय में जीसीसी देशों को विजिट कर सके, पर्यटन को यहाँ बढ़ावा मिल सके और लोग बिना किसी कंडीशन के इन जीसीसी देशों में घूम सके, क्योंकि अलग-अलग जीसीसी देशों में सबसे ज़्यादा प्रवासी कामगार मौजूद है। इसीलिए यह सुविधा यहाँ पर काम करने वाले लोगों को दिया गया है। आपका profession कोई भी हो, इससे कोई मतलब नहीं, बस आपके पास valid residence proof, valid work permit होना चाहिए। आप, आप इन छः जीसीसी देशों में बिना किसी कंडीशन के Visa On Arrival हासिल कर सकते हैं।
दोस्तों, मेरे चैनल को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। आप saudi arabia से रिलेटेड नए नए न्यूज़ को सुनना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, मेरे वीडियो को लाइक कर दे और मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।